Hello guys, welcome to Pargati idea. आज हम class 7 के history के सेकंड चैप्टर जिसका नाम है New kings and Kingdom, उसको कवर करेंगे। ये हमारा लास्ट पार्ट है। अब नेक्स्ट आता है administration of the empire. Administration of empire क्या होता है कि मैंने अभी बताया कि किंगडम को चलाने के लिए एक मैनेजमेंट की ज़रूरत है। किंगडम तो कोई भी बना सकता है, लेकिन बना एक बार बना के खड़ा हो जाए, लेकिन उसकी मैनेजमेंट करना, उसको आगे बढ़ाना, जैसे इनके सक्सेसर्स ने क्या किया था, उस एरिया को एक्सपेंड किया था, तो वो किंगडम को एक्सपेंड करना, उसका अच्छे से एडमिनिस्ट्रेशन करना, वो सारी चीज़ें यहाँ पर एम्पायर के एडमिनिस्ट्रेशन में हम पढ़ेंगे कि किस तरह से क्या होता है। तो ये क्वेश्चन आता है कि किंगडम का एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह से होना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेशन को किस तरह से ऑर्गेनाइज किया जाना चाहिए। तो जो चोला एम्पायर थी उसमें किंगडम जो है वो एक मैनेजमेंट मैनेजेबल फॉर्म में जो है बनाई गई थी, ऑर्गेनाइज की गई थी। कैसे कि सेटलमेंट ऑफ पीजेंट्स, देखो जो बहुत सारे लगा लो कि बहुत सारे पीजेंट्स हैं वो एक एरिया में कलेक्टेड होते हैं, एक एरिया में रहते हैं, उनकी रेजिडेंसी एक एरिया में होती है। तो जो सेटलमेंट्स ऑफ पीपल पीजेंट्स हैं, यानी कि पीजेंट्स क्या होते हैं, छोटे फार्मर्स, स्मॉल फार्मर्स, तो उनके जो ग्रुप को क्या बोला जाता था, उर बोला जाता था। ओके, ये यू आर जो बोला गया है इसको उर बोला जाता था, ठीक है। तो ये उर था। उसके बाद जब ये उर, ये एक सर्कल देखो, यहाँ पर हमने एक सर्कल बनाया है कि इसमें बहुत सारे उर हैं, यानी कि ये ग्रुप ऑफ पीजेंट्स जो हैं ये फिर एक कलेक्टिव फॉर्म बनाते थे, एक और जो है ऑर्गेनाइजेशन बनाते थे, उसको उसका नाम दिया गया था Nadu, N A D U, Nadu, ठीक है। तो ये ग्रुप ऑफ विलेजेस था। ओके, तो इसमें क्या होता कि उर में क्या होता है कि बहुत सारे किसान मिलकर एक रेजिडेंस बनाते हैं, एक एरिया बनाते हैं, जिसको हम कह सकते हैं कि एक छोटा स्मॉल विलेज हम बोल सकते हैं। ओके, फिर ये उर जो है, ये छोटे छोटे जो विलेजेस हैं ये मिलके एक और ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं या एक और बड़ा एरिया जिसको हम आज के टाइम पे टाउन या सिटी बोल सकते हैं। तो टाउन जो बोलते हैं उसमें क्या बोलते हैं, नाडू बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, Nadu, group of villages. The villages council and Nadu performed several administration. तो ये एक सिंगल विलेज जो उर है वहाँ पर भी एक एडमिनिस्ट्रेशन होता था, एक उसको हम विलेज काउंसिल बोलते थे, यानी कि जैसे हम आज के टाइम पे हम ग्राम सभा बोल देते हैं। ओके, और सेकेंडली जब ये नाडु बनता था तो नाडु में क्या होता कि ये परफॉर्म करते थे सेवरल एडमिनिस्ट्रेशन वर्क, तो इनका भी एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑर्गेनाइजेशन होता था। ओके, फिर उसके बाद में ये कुछ वर्क्स हैं वो भी करते थे इन मैनी फंक्शंस में। फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं providing justice and collecting tax. तो मतलब कि एरिया से टैक्स कलेक्शन का जो काम था वो भी इनके हाथों में होता। देखो हमने स्टार्टिंग में ही ये पढ़ा था कि कुछ चीफ फैमिलीज होती थी, है ना, कुछ चीफ फैमिलीज होती थी जिनके पास ये होता था कि उनको इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंसिंग फैमिलीज होती थी जो ये टैक्स कलेक्टिंग करने का काम करती थी, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर है। और सेकेंडली क्या, प्रोवाइडिंग जस्टिस। अब गांव में जैसे देखो पंचायत क्या करती है, पंचायत ही तो जस्टिस करती है ना, पंचायत ही पंचायत ही अगर झगड़े वगैरह होते हैं तो उनका सोल्यूशन करती तो उसी तरह से उर में भी क्या होता था कि जस्टिस अपने लेवल पे की जाती थी। अगर वहाँ पर जो है बात नहीं बनती तो फिर ये जैसे नाडु है तो ये एडमिनिस्ट्रेशन करते थे, यहाँ पर जस्टिस का काम किया जाता था और टैक्स कलेक्शन का काम किया जाता था। Okay, Peasants of Vellala caste had a major control over the affairs of the Nadu. ये क्या कहता है कि जो पीजेंट्स ऑफ वलाला, एक वलाला कास्ट थी जो फेमस थी, वो उनके जो पीजेंट्स थे उनको एक मेजर कंट्रोल मिला हुआ था over the affairs of Nadus. तो वो नाडू जो थे उनके अफेयर्स में इनका ओवर कंट्रोल होता था। Some rich family landlords were often titles from the Cholas king. तो कुछ लैंडलॉर्ड जो रिच लैंडलॉर्ड्स होते थे उनको जो है किंग एम्पायर कुछ टाइटल्स जो है प्रोवाइड करते थे, उन टाइटल्स दिए जाते थे। लाइक मुवन मुवन देवलान, ठीक है, Muvan Devalan, a peasant serving three kings. तो एक किंग मतलब एक पीजेंट है वो थ्री kings के सर्विंग करता था, मतलब एक किंग के अंडर में इस तरह के तीन जो मुवन देवलान थे ये आते थे। ओके, फिर नेक्स्ट आता है अरिया। तो अरिया कहता था कि चीफ होता था। Okay, with these titles they were instructed with important offices. तो मतलब ये जो टाइटल्स जिनको दिए जाते थे उन टाइटल्स के अकॉर्डिंग उन टाइटल्स के अकॉर्डिंग उनके पास जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी दी जाती थी। लाइक like जैसे providing justice and collecting tax. तो ये क्या था, ये एक तरह की उनके पास उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि उनको अपने एरिया में जो है एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से करना है। ओके, तो ये मुवन देवलान जो था ये नाडु के ऊपर होता था, ठीक है, नाडु के कंट्रोल करने जो नाडु के जो चीफ बनते थे, ठीक है, उनको जो है ये टाइटल दिया जाता था। और जो अरिया है वो उर्म में जो चीफ होता था, जो हेड होता था, उसको अरिया बोला जाता था। ओके, तो उनके पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती थी कि वो अपने एरिया में एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छे से मैनेज कर पाए, जस्टिस दे पाए और कलेक्टिंग टैक्स जो है वो कर पाए। ओके, तो यहाँ पर एक टॉपिक और आता है कि Brahmanas received land grants in the form of Brahm Brahmadeya. देखो हमने ये पढ़ा था कि जो ब्राह्मण्स हैं उनको लैंड जो किंग जो है वो दान में दे देते थे, है ना, या टेम्पल्स के लिए दान देते थे, या ब्राह्मण्स को जो प्रशस्ति वगैरह लिखते थे उन ब्राह्मण्स को जो है कुछ ज़मीन जो है वो दान में दे देती थी। और फिर जो ब्राह्मण जिनको दान दी जाती थी उस एरिया के वो मालिक हो जाते थे, उनकी वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन उन ब्राह्मण्स को देखना होता था, राइट। तो इसी उसमें जो जो ज़मीन उनको ग्रांट दी जाती थी, उनको जो दान में जो ज़मीन दी जाती थी उस ज़मीन को नाम दिया जाता था ब्राह्मण देव, ठीक है, ब्राह्मण दया, ठीक है। तो ब्राह्मण देव जो ज़मीन का नाम लिखा जाता था। Large number of Brahmin settled in the Kaveri village. अब वो जो बहुत सारे ब्राह्मण्स थे वो एक स्ट्रेंथ में जो है ज़्यादातर जो वो कावेरी वैली के पास उन्होंने अपनी सेटलमेंट की थी, अपनी रेजिडेंस में, क्योंकि जो ज़मीन दी जाती थी वो उस एरिया, जिस एरिया में उनको ज़मीन दी जाती थी तो वो बेसिकली वहीं पर जाकर रहने लग जाते थे। ओके, तो एक टॉपिक आता है फिर सभा। अब सभा क्या थी? Assembly of parliament Brahmana landlords. ठीक है, तो ये असेंबली जो प्रोमिनेंट ब्राह्मण्स थे उनके, उन लैंडलॉर्ड्स के ऊपर जो जो मेंबर असेंबली होती थी उसको क्या बोला जाता था? सभा बोला जाता। They looked after the Brahman there. तो जो ब्राह्मणों की जो ज़मीन होती थी, जो अनुदान में उनको मिली हुई होती थी, तो उस ज़मीन की देख रेख करना, उसका एडमिनिस्ट्रेशन करना, उसको संभालना, वो संभालने के लिए जो लैंडलॉर्ड्स उन जो पंडित जिनकी ये ज़मीन होती थी लैंडलॉर्ड्स कहते थे, तो उनकी जो असेंबली होती थी उसको क्या बोला जाता था? सभा बोला जाता था। और वो किसकी देखभाल करते थे, किसकी मैनेजमेंट करते थे? जो ब्राह्मणों को जो ज़मीन दी जाती थी उसकी देखभाल करते थे। ओके, तो the working of Sabha was recorded in detail in inscription. तो ये हमें कैसे पता चलेगा कि सभा जो है वो इन वर्किंग, जो वर्किंग ऑफ सभा है कि सभा किस तरह से काम करती थी, किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन करती थी, किस तरह से मैनेजमेंट करती थी, तो उसका रिकॉर्ड जो है वो हमें इंस्क्रिप्शन से मिलता है। इंस्क्रिप्शंस क्या आते हैं, हम पहले ही पद, जो हमने पढ़ा था कि इंस्क्रिप्शन होते थे कि पत्थरों पर जो है खुदाई करके कुछ लिखा जाता है। पहले के उसमें जो है पत्थरों पर खुदाई करके लिखवा दिया जाता था कि इसने ये किया, तो उसको हम क्या बोलते थे? Inscriptions. Okay, the working of Sabha was recorded in the inscription. Okay, another important group was the Nagaram. अब नगरम एक और इम्पोर्टेंट ग्रुप था, जैसे उर एक ग्रुप बन गया, फिर नाडु बन गया, और सभा जो ब्राह्मण्स के लिए था। सेकेंडली एक नगरम बन गया। नगरम किसके लिए बना था? एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स। तो ये किसकी एसोसिएशन थी? ट्रेडर्स की। देखो उर क्या बना? पीजेंट्स के विलेज, मतलब कि पीजेंट्स जहाँ एक एरिया में रहते हैं वो उर हो गया, तो वो भी एक एडमिनिस्ट्रेशन को संभालते हैं। फिर उसके ऊपर एक नाडु ग्रुप ऑफ विलेजेस आया कि बहुत सारे दो तीन चार या दस बारह विलेजेस को मिलाकर एक ग्रुप बना, उसको बोला नाडु। ओके, जो ब्राह्मण्स की ज़मीन को रखते थे या ब्राह्मण्स की ज़मीन का जो एडमिनिस्ट्रेशन करते थे उस एरिया को क्या बोला, उसको क्या बोला, उस एसोसिएशन को क्या बोला गया? सभा बोला गया। अब जो ट्रेडर्स, जो जैसे हम कह सकते हैं कि एक तरह से जो व्यापारी वर्ग था, ठीक है, तो जो जिसका काम जो ज़मीन वगैरह में होता तो व्यापारी वर्ग था, उसका आ, क्या बोला गया, उस ग्रुप को क्या बोला गया, उसको बोला गया नगरम। ओके, तो उसको बोला गया नगरम, एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स। फिर आता है नेक्स्ट, ओकेजनली जो performed administrative in the towns. तो ये जो ट्रेडर्स होते थे इनका काम होता था कि ये बेसिकली जो है नगर जो जिस एरिया में रहते थे यानी टाउन्स में जो एडमिनिस्ट्रेशन करना होता था उसको आ, वो उसका काम उस किस एसोसिएशन टॉपिक आता है इंस्क्रिप्शन एंड टेक्स्ट। तो inscription provide us the detail about Sabha. तो इंस्क्रिप्शन है वो हमें क्या डिटेल प्रोवाइड करते हैं कि सभा जो है वो किस सभा के बारे में डिटेल प्रोवाइड करते हैं, उसकी वर्किंग क्या थी, उसमें मेंबर जो हैं वो किस तरह से इलेक्ट होते हैं, किस तरह से कमेटी बनाते हैं, ये सारी चीज़ें। Sabha has separate committees to look after the various work. तो सभा है उसकी अलग अलग कमेटीज़ बनाई जाती थी, उसमें बहुत मतलब अलग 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 तरह की कमेटीज़ होती थी जो ये देखती थी कि, कि अलग अलग कार्य है, यानी कि बहुत सारे कार्यों के लिए, यानी किसी एक काम के लिए किसी एक कमेटी को चूज़ किया, दूसरे काम के लिए दूसरी कमेटी को चुना। तो वेरियस वर्कर्स के लिए सेपरेट कमेटीज़ बनाई जाती थी। Committees for irrigation work and gardens and temples. तो ये क्या कहता है कि जो कमेटीज़ हैं वो किस तरह की बनाई जाती है, जैसे इरिगेशन इरिगेशन वर्क है यानी कि पानी का को जो काम है उसको देखना, वो उसके लिए एक अलग से कमेटी बना दी, ठीक है। फिर गार्डन्स के लिए जो है एक अलग कमेटी बना दी, टेम्पल्स हैं उनकी देखरेख के लिए एक अलग कमेटी बना दी। तो इस तरह से क्या है कि ये जो कमेटी है ये अलग अलग इनका इनके पास जो है अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, ये अपना अपना काम देखेंगे। फिर सेकंड था कि व्हेन आर द मेंबर्स, यानी कि जो मेंबर्स हैं उनको किस तरह से चूज़ किया जाता है, उनका इलेक्शन किया जाता है, तो सभा में किन किन मेंबर्स को जो है हम चूज कर सकते थे। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये रहता है कि how could be a member of Sabha, कि सभा का मेंबर हम किस तरह से बना। देखो सभा का मेंबर किस तरह से बना, सभा कैसे काम करती थी, वहाँ पर कितनी कमेटी, किस तरह की कमेटी जो है काम करती, इन सब का हमें कहाँ से पता चलता है, इंस्क्रिप्शन से पता चलता है सारी डिटेल्स उसके बारे में। ओके, अब सभा के मेंबर्स जो है वो किस तरह से चूज़ किए जाएंगे, तो यहाँ पे बताया है कि all those who wish to become a member of Sabha should be owner of land from which the land revenue is collected. तो ये क्या कहता है कि वो जो भी कोई जो मेंबर बनना चाहता है सभा का, तो उसके पास क्या होना चाहिए, वो किसी न किसी लैंड का जो है ओनर होना चाहिए और उसके साथ में टैक्स भी देता हो। ओके, जो रेवेन्यू है क्या कि लैंड का रेवेन्यू है वो भी कलेक्टेड करता तो मतलब टैक्स भी देने वाला होना चाहिए। They should be should have their own homes, उसके पास खुद का घर होना चाहिए, खुद की ज़मीन होनी चाहिए और टैक्स देने वाला होना चाहिए। They should be between thirty five to seventy. Age criteria क्या है कि थर्टी फाइव ईयर्स से लेकर सेवेंटी ईयर्स के बीच में उसका एज, उसकी एज होनी चाहिए। They should have knowledge of the Vedas, उसके पास जो है वेदों की नॉलेज होनी चाहिए। ओके, जी यानी कि ट्रेडिशनल जो नॉलेज है हमारे उसको वेदों का ज्ञान होना चाहिए। They should be well Well versed in the administrative motives and honest, तो उसको जो है वेल नोन एडमिनिस्ट्रेशन जो वर्क है यानी कि मैनेजमेंट किस तरह से की जाएगी, एडमिनिस्ट्रेशन के कामों से वो वेल नोन होना चाहिए और इन इन ऑनेस्ट यानी कि ईमानदार भी होना चाहिए, ठीक है। If anyone has been a member of any committee, अगर कोई किसी कमेटी का मेंबर है तो anyone who has not submitted his accounts, तो जो भी कोई इस कमेटी का मेंबर माना जाता है अगर उसने अपने उसको जितने भी उसके अकाउंट्स, अकाउंट्स यानी कि रेवेन्यू यानी कि टैक्स, उसको अपना टैक्स जो है वो सबमिट करवाना पड़ेगा। And those of his relatives, अपने टैक्स के साथ साथ उसको उसके जो रिलेटिव्स हैं उनका टैक्स भी उसको पे करना मतलब भरवा करवाना पड़ेगा। ओके, तो अगर उसने ये सारी चीज़ें नहीं की हैं यानी कि अपना टैक्स या तो उसका खुद का टैक्स रहता हो या फिर उसके किसी रिलेटिव्स का। Election process of a member, तो एक मेंबर है वो, वो इलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होती है कि मेंबर्स को हम इलेक्ट कैसे करेंगे। तो सबसे पहले name of the eligible member were written on the small tickets of the palm trees of a leaf. तो मतलब वो जो इलेक्शन प्रोसेस है वो किस तरह से, देखो कंडीशंस तो ये बता दी कि वो, वो जो कैंडिडेट है वो आ, उसकी एज जो है थर्टी फाइव से सेवेंटी ईयर्स के बीच में होनी चाहिए, उसके पास जो आ, खुद की ज़मीन होनी चाहिए, खुद का घर होना चाहिए एंड जो रेवेन्यू यानी टैक्स है वो जो है कलेक्ट करता हो, टैक्स जो है वो भरता हो। सेकेंडली अगर वो इलेक्शन में खड़ा होता है तो उसके लिए क्या है कि उस वो खुद जो है टैक्स देने मतलब उसका जो टैक्सेस जो है वो सारे क्लियर होने चाहिए, उसको दे वो सारे टैक्सेस दे चुका हो या उसके रिलेटिव्स हैं वो भी सारे टैक्स दे चुके हो, तब वो इलेक्शन में खड़ा हो सकता है, है ना। ईमानदार होना चाहिए, उसके पास जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन की जो नॉलेज है वो होनी चाहिए। सेकेंडली वेदों का ज्ञान होना चाहिए। ये सारी चीज़ें जो कंडीशंस थी कि इस सभा का मेंबर बनने के लिए ये सारी कंडीशंस थी। अब कहते हैं कि इलेक्शन जो है वो किस तरह से होगा, तो सबसे पहले क्या होगा कि name of the eligible member were written in the small ticket of palm trees leaf. तो पाल्म ट्री जो लीफ है यानी कि पीपल के पत्ते के ऊपर जो है नाम लिख के जो है और उसके ऊपर जो है मेंबर का नाम लिख के और उसको फोल्ड करके रख दिया। These tickets were put in the earthenware, ठीक है, अर्थन वेयर यानी कि एक मिट्टी के मटके के अंदर जो है टिकट्स जो है उनको फोल्ड करके उनके नाम लिख के टिकट उन फोल्ड करके उस मटके में डाल देते हैं। ओके, द दी फिर उसके बाद कहते हैं कि एक यंग मैन यानी कि बॉय जो है, एक young boy was asked to take out the ticket for each committee. तो हर कमेटी के लिए एक, एक यंग बॉय यानी कि एक छोटे बच्चे को बोल दिया जाता है या छोटे लड़के को जो वो उसको बोल दिया जाता है कि आप एक टिकट इस मटके से निकालो। तो उसके इस प्रोसेस से जो है इलेक्शन होते थे। तो इस तरह इस तरह से जो है सभा के इलेक्शन होते थे।
अब हमारी बुक में कुछ लैंड्स का नाम दिया गया है, कुछ टाइप ऑफ लैंड्स हैं वो डिवाइड कर, जैसे हमने ब्राह्मण लैंड्स के ब्राह्मण दया नाम के जो ज़मीन जो ब्राह्मणों को दान में दी जाती थी, ग्रांट्स में दी जाती थी, उसके बारे में जाना था। तो इस तरह से अलग अलग जो है डिवाइडेड की गई थी टाइप्स ऑफ लैंड जो है उनको करेंगे। तो फर्स्ट क्या है कि वेलन गोगई, वेलन गोगई क्या थी कि land of non Brahmans peasants properties. तो ये क्या था कि वो जो पीजेंट्स जो ब्राह्मण नहीं थे, या कह सकते हैं कि जो एक डोमिनेंस कास्ट थी वलन, ठीक है, तो वो जो पीजेंट्स थे, जो बड़े पीजेंट्स थे, उनके पास जो ज़मीन थी उसको क्या बोला जाता था, वलन गगई बोला जाता। फिर आता है ब्राह्मण दया। तो ब्राह्मण दया थी कि लैंड अफेक्टेड फॉर ब्राह्मण्स, जो ज़मीन जो है ब्राह्मणों को ग्रांट में दी जाती थी, जो ज़मीन ब्राह्मणों के लिए रिजर्व थी, तो क्या होगी ब्राह्मण दया। सेकंड था साला भोगा। साला भोगा क्या था कि land for maintenance of school, यानी कि स्कूल की मेंटेनेंस के लिए जो ज़मीन एक्वायर की जाती थी, जो प्रोवाइड की जाती थी, वो क्या थी, साला भोगा। अब नेक्स्ट आता है कि देवदाना या फिर तिरुमाना मातुरानी, तिरुना मातुरानी, ठीक है, तो ऐसी ज़मीन जो सिर्फ टेम्पल्स के लिए रिजर्व की जाती थी, okay, land affected for temples, okay. फिर नेक्स्ट आता है लास्ट पाली छछंदम, ठीक है, तो पाली, पाली छछंदम क्या आती है, land devoted to the Jaina institution, जो जैन इंस्टीट्यूशन है, जैन धर्म के इंस्टीट्यूशन थे, उनके लिए जो ज़मीन रिजर्व की जाती थी उसको क्या बोला जाता था, पाली छछंदम, ओके। तो ये हमारा चैप्टर जो है कंप्लीट होता है।